आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello students, question बोला है कि यह साइरेन विद रिंग ऑफ 200 होल तो आपके पास क्या है एक रिंग है और इस रिंग में 200 होल्स है तो मानलोड ऐसे करके आपके पास टोटल 200 होल्स है आगे बोला है कि इस मेकिंग 132 रिवल्यूशन पर मिनट तो इसका ओमेगा उसमें आपको बताया है इस 132 रिप्येम इसका मतलब यह हुआ यगर ट्यूनिंग फॉर्क का फिक्वेंसी एन है तो आपका इसका जो फिक्वेंसी होगा यह 2N होगा ठीक है इसकी फिक्वेंसी 2N है फिक्वेंसी का मतलब क्या होता है टोटल नंबर आफ वेवज पासिंग तूरू इन सेकेंड तो एक सिंग में कितनी वेवज जो रहे होगा इसका फिक्वेंसी होता है तो एक टाइम पीरेड में एक छिनरेट होती तो उसका रिवर्स कर देंगे तो नंबर आ फिवज आपको पता सरे लाए तो तो जोगो एक मिनट में इतने revolution कम्प्लीट करता है तो जब आप इसका 1 second से calculate करोगे, तो 1 second में इसकी value कितनी हो जाए कि 132 by 60, it is required to 6, 2,12 and 6, 2,12, तो I think it will be 2.2, 2.2 revolutions per second, तो 1 second में 2.2 revolutions perform करता है, ठीक है, अब उसने ये बोला है कि 1 second में 2.2 revolutions per second perform करने मतलब कि जो 200 vols हैं, इनका एक revolution में 200 waves generate होंगी, तो 2.2 second में जो waves generate होंगी, तो आपको बताना है, ठीक है, तो total number of waves will be, total number of waves in a second, in 1 second, will be equal to 200 into this total number of revolution, which is equal to 440, तो 440 waves generate होंगी, तो जो frequency होगी, उसकी value होजाएगी 440 Hz, तो जो disk होगा, उससे 440 Hz की waves निकलेंगी, ठीक है, अब आप से उसने क्या पूंचा, उसने n की value आप से पूंची है, तो क्योंकि 2n की value है 440, तो n की value कितनी होजाएगी, 220 Hz, तो जो tuning fork होगा, उसकी frequency क्या होगी, 220 Hz तो यह क्या होगा आपका, अंसर होगा, ठीक है, तो यहाँ पर आपका अंसर होगा, 220 Hz, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, थेंक्यू